कर्म के फल सबको भुगतने पड़ते हैं, आपने ऐसा सुना होगा, हम इनसा बातों पर ध्यान नहीं देते, सोचते हैं अरे ये सब तो कहने की बाते हैं, लेकिन बच्चों ऐसा होता नहीं, होता यही है, जो हम करते हैं, वो हमारे सामने जरूर आता है, आज, कल, परसो, नर् देवकी का नाम आपने सुना होगा, जिन्हों ने कृष्ण को जन्म दिया, उनको कंस ने 14 साल जेल में रखा था, देवकी और वासुदेव को, वहीं पर कृष्ण का जन्म हुआ, क्योंकि उसको अभिशाप था, कि वो उनका आठवा पुत्र जो है, वो उसका बद करेगा, तो उसको जेल में बंद कर दिया, और सारे पुत्रों को उसके जितनी भी करन्या हुई, या जो भी उनके बच्चे हुए, उसको उसने मार दिया, उस समय जब कृष्ण हुए, तो वासुदेव बहुत मुश्किलों से, जेल से उनको ले करके वहां से निकल गए, और नंद जेव की अपनी मा से मिले, तो मा ने पूछा, कि बेटा, तुम तो भगवान थे, तुम तो सब कुछ कर सकते थे, तो तुम ने मुझे पहले क्यों नहीं चुड़ाया, चौधा वर्ष मैं यहां जेल में रही, तो कृष्ण ने कहा, मा यह तो कर्म के फल है, मैं क्या करता, आपने पिछले जनम में चौधा वर्ष का मुझे वनवास दिया था, आपके कई थी और मैं राम, तो आपको इस समय में, आपको इस जीवन में वो चौधा वर्ष पूरे करने पड़े, तो बोली और तुम यशुदा के पास रहे, वो तो बोली वो यशुदा मा जो थी, व पता चलता है कि भगवान भी अपने कर्म के फल को नहीं रोक सकते, जो होना है, जो कर्मों के फल है उसको भुगतना ही पड़ेगा, भगवान भी उसके आगे कुछ नहीं कर सकते, वो भी मजबूर हो जाते हैं, तो इसलिए सबसे अच्छा यही है कि हम अपने कर्म ध्यान कर्म अच्छे करें, तो हमें फल जरूर मिलेगा, हमारे मन में आया, मैंने तो इतना अच्छा करा, मैंने तो किसी के साथ बुरा नहीं किया, फिर भी मेरे साथ क्यों बुरा होता है, लेकिन बच्चों ऐसा नहीं है, आज कुछ बुरा हो रहा है, वो हमारे हो सकता है, पहले हमारे कर्मों का फल है। और वास्तों में ये होता है यह नहीं होता पता नहीं। लेकिन कम से कम दिल को बहलाने के लिए गालिब ख्याल अच्छा है। तो अच्छे कर्म करते चलिए और आपके साथ अच्छा होता चलें।